नमस्कार दोस्तों, Science Of Tantra के astro stock market में मैं राजेश गोस्वामी आप लोगों का स्वागत करता हूँ। पहले disclaimer, हमारे द्वारा बताई हुई जानकारी चाहे नब्बे प्रतिशत से भी ज़्यादा सही जाती हो, पर उन्हें अपने स्टॉक्स में अप्लाई करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर लें। मैं या मेरा channel किसी भी तरह के profit या loss की जिम्मेवारी नहीं लेता है और यही सेम disclaimer दोस्तों हमारी पेड सर्विस पे भी लागू होता है। <clears throat> जो भी व्यूवर्स हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर उन्हें हमारे द्वारा बताई हुई जानकारी सही और सटीक लगे तो कृपया हमारे channel को सब्सक्राइब करें, <clears throat> bell icon के बटन को दबाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स एंड लाइक्स भी करें दोस्तों। और जो भी व्यूवर्स हमारी <clears throat> हमारी पेड सर्विस को ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमें ईमेल कर सकते हैं triple nine one double zero five nine five Z at the rate Gmail dot com पर। Nifty, banknifty, gold, silver, down Nasdaq के प्रेडिक्शंस अवेलेबल है। सब में पोजिशनल काम करवाते हैं, सिर्फ निफ्टी के अंदर हम इंटरडे एंड पोजिशनल दोनों काम करवाते हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। Fees ten thousand rupees per month है, accuracy ninety percent and above है। दस परसेंट जो है वो disclaimer रहता है दोस्तों, विद disclaimer ही आपको ज्वाइन करना होता है। तो आइए अब हम बात करते हैं कि आज हमने आप लोगों को क्या कहा था। हमने कहा था मार्केट में अप एंड डाउन दोनों मूवमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे आज भी, और वैसे ही मार्केट ने बिहेव किया। आपने देखा मार्केट ने सुबह जो है सत्रह तीन सौ को टच किया और वहाँ से एक बहुत बढ़िया जो है सेलिंग प्रेशर वापस देखने को मिला आपको। और मार्केट ने एक सिर्फ लास्ट में आ, आ, मेरे ख्याल से 400 पॉइंट डाउन कर दिया, सोलह हज़ार आठ सौ तीस के आसपास तक का मार्केट ने टच कर दिया, या उससे भी थोड़ा बहुत नीचे कर दिया होगा दोस्तों। तो जो ये लास्ट का मोमेंट था, हमें भी जो है एक्सपेक्टेड था सिर्फ सत्रह हज़ार चालीस तक का हमने जो है एक्सपेक्ट किया था, सत्रह हज़ार चालीस तक मार्केट टच कर सकती है। लेकिन जो नीचे के लास्ट के जो है सौ डेढ़ सौ पॉइंट जो और मार्केट ने डाउन किया है वो हमें भी एक्सपेक्टेड नहीं था दोस्तों। पर कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा होता है, इसीलिए कहते हैं दस परसेंट भी disclaimer जो है ज्वाइन करना है। लेकिन फिर भी ओवरऑल जो है प्रॉफिट्स ही हुए हैं। तो आइए अब हम बात करते हैं कल मार्केट में क्या रहने की संभावना है। तो आप लोगों ने देखा कि मार्केट में सेलिंग प्रेशर अभी बरकरार ही है, लेकिन फिर भी कल अगर मार्केट आपको डाउन मिलती है तो मैं ये कहूँगा कि आप उसे एक बार बाय ज़रूर करें, क्योंकि मार्केट ने एक बहुत बड़ा करेक्शन आप लोगों को दिया है। अठारह हज़ार सौ से लेके सोलह आठ सौ के लगभग मार्केट टच कर चुकी है। तो यानी इसी यानी कि तकरीबन हज़ार से तेरह सौ पॉइंट का करेक्शन एक आप लोगों को मिल चुका है। तो एक बाउंस बैक डेफिनेटली आप लोगों को मिलेगा। और <clears throat> वो मुझे लगता है कि यहाँ से आपको एक बाउंस बैक ज़रूर मिलना चाहिए। तो मैं ये नहीं कह रहा कि मार्केट रिकवरी कर जाएगी, लेकिन हाँ बाउंस बैक आपको ज़रूर मिलेगा। तो बाउंस बैक के लिए आप इसको प्ले कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि कल अगर मार्केट डाउन करती है, जो एक्सपेक्टेड है थोड़ा बहुत, <clears throat> मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत डाउन डिप एक ज़रूर आनी चाहिए। तो वो बाई ऑन डिप का मौका रहेगा कल के लिए दोस्तों, इंट्राडे के लिए बात कर रहा हूँ मैं। तो एक बाउंस बैक की उम्मीद है। <clears throat> और लास्ट में भी आप लोगों ने देखा कि एक शार्प जो है बाउंस बैक आया है, सोलह आठ सौ तीस के बाद मार्केट नौ सौ अट्ठावन के ऊपर क्लोज हुई है, सोलह नौ सौ अट्ठावन। तो <clears throat> तकरीबन सवा सौ डेढ़ सौ पॉइंट का बाउंस बैक वहाँ से मार्केट ने लिया है। <clears throat> तो ये एक ट्रैप भी हो सकता है, जो कॉल साइड में जो भी लोग स्टैंड थे, जो सत्रह हज़ार पे लोगों ने मार्केट में कॉल्स अपनी बनाई थी, तो वो उसको उनको निकालने का एक ट्रैप भी हो सकता है। पर फिर भी मैं ये नहीं कहूँगा कि ये रिकवरी हो रही है, लेकिन हाँ बाउंस बैक हमें ज़रूर मिलेगा। तो बाउंस बैक मुझे उम्मीद है कि एक बाउंस बैक की पूरी पूरी संभावना है। तो कल हम बाई ऑन डिप्स में जा सकते हैं। अगर हमें डिप मिलता है तो हमें उसे बाई ज़रूर करना चाहिए। अभी S L S L strict S L ज़रूर लगा के रखें आप अपना, क्योंकि मार्केट चाहे कोई कितना भी तगड़ा प्रिडिक्टर हो, लेकिन मार्केट जो है मार्केट ही है दोस्तों, मार्केट सुप्रीम होती है। हम भी सिर्फ प्रिडिक्स प्रिडिक्ट ही करते हैं, लेकिन ये नहीं है कि मार्केट हमेशा हमारे हिसाब से ही चलती हो। जैसा कि आज हमारा सत्रह हज़ार चालीस का नीचे का लो था और मार्केट ने उसे तोड़ के सोलह हज़ार आठ सौ तीस तक दिखा दिया, यानी कि तकरीबन ये समझ लीजिए आप 200 पॉइंट डाउन गई है मार्केट हमारे लो से भी, हमारे इंटरडे लो से भी। तो वही कहते हैं कि मार्केट तो मार्केट ही है दोस्तों। तो इसीलिए अब आप इसको अभी एसएल प्ले करें। ऐसा कभी नहीं होता कि मार्केट कितनी भी ओवरसोल्ड हो, मार्केट में गिरने की गुंजाइश हमेशा बनी रहती है। तो एसएल ही प्ले करना है अगर आपको बाउंस बैक लेना है तो। हमने, हम तो ज़रूरी से बाई करके चलेंगे विद एसएल, बाकी आपकी मर्ज़ी है जैसा आप लोग करना चाहें।
कर सकते हैं। <clears throat> लेकिन हमारी प्रिडिक्शन के ऊपर, सिर्फ इसके प्रिडिक्शन के ऊपर आप <clears throat> बाय करते हो तो ये ध्यान रखिए कि हम तो जानते हैं कि कहाँ हमें एग्ज़िट करना है और कहाँ हमारे से मार्केट रिवर्स हो जाएगी, लेकिन आप लोग ये नहीं जानते हो तो आपका रिस्क रिवार्ड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है हमारे मेंबर्स की अपेक्षा। हमारे मेंबर्स को तो हम पूरा का पूरा आगे तक का <clears throat> ब्यौरा भी दे के रखते हैं और अगर कुछ गलत होता है तो वो हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं और जहाँ तक हम, हमें कोई डर नहीं रहता तब तक हम उन्हें बोलते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <clears throat> तो जैसा कि आज सत्रह हज़ार चालीस को जब मार्केट ने तोड़ा तो मेंबर्स ने हमें कांटेक्ट किया कईयों ने कि सर मार्केट तो नीचे और टूट गया, तो हमने कहा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो वही बात है, एक्सपेक्टेड था, इसीलिए हम प्रॉफिट्स में हैं। <clears throat> तो इसी तरह के अगर आप भी प्रॉफिट्स करना चाहते हो तो आप भी मार्केट के अंदर हमारी प्रिडिक्शंस के अनुसार काम कर सकते हो और हमारी मेंबरशिप ले सकते हो। दोस्तों, <clears throat> हमें और हमारे चैनल का आप लोगों ने भरपूर प्यार दिया, उसके लिए हम आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। लेकिन ये हमेशा ध्यान रखें कि मैं इसे रिकवरी नहीं कह रहा, मैं सिर्फ बाउंस बैक कह रहा हूँ। ये बाउंस बैक एक दिन का भी हो सकता है और ये बाउंस बैक दो दिन का भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है दोस्तों, और ये रिकवरी में भी बदल सकता है। तो संभावनाएँ बहुत से बहुत हैं, पूरी की पूरी मैं क्लियर नहीं करूँगा। हाँ, ये ज़रूरी अभी मैं इसे बाई ऑन डिप्स इसीलिए मान रहा हूँ क्योंकि मार्केट ने एक अच्छा करेक्शन दे दिया है, तो मार्केट ओवरसोल्ड के उसमें आ चुकी है जोन में, तो यहाँ से एक बाउंस बैक मैं उम्मीद करता हूँ, चाहे आना चाहिए, चाहे वो कितने भी पॉइंट्स का आए, एक बाउंस बैक ज़रूर आना चाहिए। तो इसीलिए मैं आपको कल बाई ऑन डिप में जाने के लिए कह रहा हूँ। अगर आप इंटरडे करना चाहते हो तो बजाय सेल ऑन राइज के आप अब बाई ऑन डिप में जाएं तो वो ज़्यादा सेफ रहेगा। सेल ऑन राइज अब सेफ नहीं है, बल्कि बाई ऑन डिप अब सेफ है। तो बाई ऑन डिप में आप ऐसा लगा के उसे बाई करके चलें, वो ज़्यादा सेफ है इंटरडे के लिए। पोजिशनली मैं कोई कमेंट नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, पोजिशनली सिर्फ बाउंस बैक का कमेंट है। तो मेरी प्रिडिक्शन के ऊपर आप बाई करके पोजिशनली ना चले, ये खास ध्यान रखें, क्योंकि आप सोच रहे हो कि कभी किस सर ने अभी यहाँ पर बाई ऑन डिप्स बोला है तो यहाँ से मार्केट सुधर जाएगा, तो ऐसा कुछ होता नहीं है। तो सुधरेगा भी तो कहाँ तक सुधरेगा वो आप लोगों को ज्ञान नहीं है। <clears throat> तो इसीलिए रिस्क रिवार्ड आपका अपना होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और हमारी पेड सर्विस <clears throat> को भी ज्वाइन करने का आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स करें, ताकि हम आपको अच्छी डायरेक्शन देने की कोशिश करें। <clears throat> धन्यवाद दोस्तों।